हेलो गाइस, आज हम इस Django के मॉड्यूल में देखेंगे कि आप हेडर और Footer को कैसे Include करेंगे। अब देखिए, हेडर और Footer का मतलब क्या होता है, जैसे टॉप वाला पार्ट और बॉटम वाला पार्ट हर पेज में कॉमन होता है। तो लास्ट हमने क्या किया था, हमने पेज को रखा था, दो पेज बनाए थे, एक इंडेक्स हो गया मतलब होम पेज हो गया और एक अबाउट वाला पेज हो गया। अब उन दोनों में जो हेडर और Footer का पार्ट है दोनों पेज में कॉमन है, तो अगर मुझे कुछ भी चेंजेस करने पड़ते हैं तो मैं दोनों पेज में जाके करूंगा। तो मैं चाहता हूं उन दोनों पेज को एक जगह रख दूं, मैं ऊपर वाले पार्ट को जो हेडर का पार्ट है और जो नीचे वाला पार्ट है Footer का पार्ट है, उसको मैं एक अलग फाइल में रखूं और उसको मैं हर पेज पे Include करा दूं। तो उस लॉजिक को हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, क्लियर करने वाले हैं। हम Include नाम का टैग जो Django के टेम्पलेट में यूज होगा, जो HTML template के अंदर यूज होगा, उसको हम इंप्लीमेंट करेंगे। तो Include जो कीवर्ड है वो पहले से बना हुआ है, जो Django के थ्रू बनाया गया कीवर्ड है, उसको आप यूज करके किसी भी सेक्शन को, किसी भी चाइल्ड कंपोनेंट बोलिए या चाइल्ड आप सेक्शन बोलिए, उसको आप कहीं पे भी Include करा सकते हैं। इसके लिए क्या लॉजिक लगाना पड़ेगा, क्या प्रोसेस होगा, वो सारी चीजें मैं आपके सामने प्रैक्टिकली क्लियर करूंगा, जिससे आप इसको इंप्लीमेंट कर पाए। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए देखिए अपना पेज है, इस पेज में आप नोटिस करिएगा ऊपर वाला सेक्शन और जो नीचे का Footer सेक्शन है वो हर पेज में कॉमन है। हर पेज में कॉमन का मतलब अगर मैं यहाँ पे दूसरा पेज भी ओपन करता हूँ, यहाँ पे अबाउट अस ओपन करता हूँ, तो अबाउट अस में भी ऊपर और नीचे का पोर्शन क्या है, कॉमन है। तो आप इसको कैसे मैनेज करेंगे, उसके लिए बहुत सिंपल है। देखिए मैं आपको बता देता हूँ, जो ऊपर का पार्ट है मैं इस पार्ट को कट करके एक HTML page बनाऊंगा, हेडर डॉट HTML, उसको उसके अंदर रखूंगा, और जो नीचे का पार्ट कट के करके मैं क्या करूंगा, एक Footer डॉट HTML page बनाऊंगा, उसके अंदर रखूंगा। फिर मैं उसको इन सेक्शन पे लाके क्या कर दूंगा, Include कर दूंगा। तो वो पूरा प्रोसेस हम क्या करते हैं, प्रैक्टिकली क्लियर करते हैं, जिससे आप इसको यूज कर पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए देखिए ये अपना क्या है, इंडेक्स डॉट HTML है। आप हेडर का सेक्शन देखिए, हेडर का सेक्शन मतलब कहां तक, यहां से लेके यहां तक का पार्ट, तो आप टॉप से कॉपी करिए और वहां तक के पार्ट को कट करिए। देखिए तो यहां तक का पार्ट यहां पे कट हो रहा है, देखिए सेक्शन टैग यहां पे दिख भी रहा होगा, यहां तक कट हो रहा है। तो मैं यहां से इसको यहां से कट करूंगा, कट करते ही पहले जाके देखूंगा तो मेरा डिजाइन चेंज हो जाएगा। देखिए क्यों चेंज हो गया, क्योंकि हेडर तो हटा ही दिया और हेडर के साथ में सीएसएस की फाइल भी हट गई। अब मैं इसको क्या करूंगा, कट करके मैंने हेडर डॉट HTML file बना रखी है, ये उसी टेम्पलेट टेम्पलेट फोल्डर के अंदर बना रखी है जहां पे सारी फाइल्स पड़ी हुई हैं। नोटिस करिए, देखिए ये रहा टेम्पलेट्स के अंदर ही हेडर डॉट HTML मैंने बनाया। आपको भी हेडर डॉट HTML को क्या करना है, बनाना है। बना के वो कोड आप यहाँ पे लाके क्या कर देंगे, रख देंगे। और लोड स्टैटिक भी होना चाहिए उसके अंदर, ध्यान रखिएगा। और उसको यहां से लेके मैंने यहां तक क्या किया, कट करके रख दिया। अब अपने को क्या करना है, यहां पे जो मैंने हटाया है यहां पे उस सेक्शन को कॉल करना है। कैसे कॉल होगा वो मैं आपको क्लियर करूंगा। देखिए इससे पहले मैं क्या करूंगा, Footer के पार्ट को भी कट करके लाता हूं। ये Footer का पार्ट कहां से होगा, देखिए Footer नाम के टैग से स्टार्ट हो रहा है। ये Footer एरिया यहां से लेके यहां तक आप इसको कट करिए और Footer डॉट HTML करके भी फाइल मैंने बना रखी है, यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए।
अब आप इसको इंक्लूड कैसे करेंगे, क्योंकि हेडर चला गया, फुटर चला गया। अगर मैं अभी रिफ्रेश करूंगा तो कुछ इस टाइप का दिखेगा, ना हेडर आ रहा है ना फुटर आ रहा है। क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि मैंने हेडर को कट कर दिया, फुटर को कट कर दिया और अलग पेज में रख दिया। उसको अलग पेज में इसलिए रखा है वो आप लोगों के बेनिफिट के लिए। उसका लॉजिक ये है कि आप हेडर को और फुटर को हर पेज में इंक्लूड करा सकते हैं, क्योंकि वो तो कॉमन है ना। मैं चाहूंगा कि कॉमन चीज मैं एक जगह रखूं और उसको इंक्लूड करा दूं, तो उसके लिए क्या लॉजिक लगाना है, बहुत सिंपल है। देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है और यहाँ पे इंक्लूड का यूज करना है। इंक्लूड Django का टैग है जो HTML के अंदर क्या होगा, यूज होगा। यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट परसेंटेज, यहाँ पे इंक्लूड डबल कोटेशन या single quotation percentage curly bracket. यहाँ पे आपको फाइल का नाम देना है, तो मैंने यहाँ पे फाइल का नाम दे दिया हेडर डॉट HTML। तो मैंने यहाँ पे हेडर फाइल को क्या कर दिया, इंक्लूड कर दिया। ऐसा ही आप क्या करेंगे, नीचे की साइड जाएंगे और यहाँ पे आप Footer डॉट HTML को इंक्लूड कर देंगे। तो मैं यहाँ पे नीचे स्पेस को हटाता हूँ और यहाँ पे Footer डॉट HTML को इंक्लूड कर देता हूँ। यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ Footer डॉट HTML। तो क्लियर है, हेडर इंक्लूड हुआ यहाँ पे, फुटर इंक्लूड हुआ यहाँ पे। अब देखिए मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा, मेरा डेटा मेरे सामने दिख जाएगा। देखिए पूरा का पूरा प्रॉपर आ गया। अब इसका बेनिफिट क्या हुआ, आप हेडर डॉट HTML को अबाउट पे भी इंक्लूड करा सकते हैं, क्योंकि हेडर डॉट HTML जो बनाया वो होम पेज के लिए थोड़ी है, उसको तो अबाउट, कोर्स, गैलरी जितने भी पेज होंगे उन सब पे आप इंक्लूड करिए। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और अबाउट पेज को ओपन कर देता हूँ। ये अबाउट अस पेज है। अबाउट अस पेज में मैं देखता हूँ यहाँ से लेके यहाँ तक का सेक्शन सेम है। मैं यहाँ पे कट करता हूँ और यहाँ पे इंक्लूड कर देता हूँ जो मेरा हेडर था। अब देखिए मैं यहाँ पे जाके देखता हूँ और रिफ्रेश करता हूँ, अबाउट अस पेज पे वो आ रहा है, डेटा आ रहा है देखिए, और हेडर भी आपके पास आ रहा है। तो हेडर जो है ये कॉमन हो गया ना, मैंने कॉमन रख दिया, मैंने हेडर को अलग बना दिया। हेडर को आप होम पेज पे कॉल करिए, हेडर को आप अबाउट पे कॉल करिए, हेडर को आप सर्विस पे कॉल करिए, जितने भी पेज होंगे उन सब पे आप हेडर को कॉल कर दीजिए। तो सेम प्रोसेस आप कॉपी करके नीचे की साइड जाएंगे और यहाँ पे फुटर में क्या कर देंगे, कॉल कर देंगे। यहाँ जाता हूँ, यहाँ पे पूरा का पूरा हटा के अब जो ये एरिया है फुटर का, इस पूरे एरिया को हटा के मैं वो चीज कॉल कर देता हूँ। देखिए तो मैंने ये पूरा पार्ट हटाया, यहाँ पे मैंने Footer डॉट HTML लिख दिया देखिए, और मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ। अब इससे बेनिफिट क्या होगा, अगर आप सोच रहे हैं सर इससे बेनिफिट क्या है, अब बेनिफिट ये है कि अगर मैं कहूँ कि यहाँ पे अबाउट अस नाम करना है तो आपको हेडर में जाना है और हेडर में जाके क्या कर देना है, यहाँ पे अबाउट अस कर देना है। तो हेडर फाइल तो दोनों पेज के लिए है ना। मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ देखिए, तो यहाँ पे अबाउट अस हो गया। आप यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे, यहाँ भी अबाउट अस हो जाएगा। तो क्लियर लॉजिक है, मैंने इसको क्या कर दिया, अलग फाइल में रख के इंक्लूड कर दिया। तो यहाँ पे इंक्लूड टैग का यूज किया गया है। आ, कोई भी अदर चाइल्ड चाइल्ड सेक्शन को अगर आपको इंक्लूड कराना है तो आप इंक्लूड टैग का यूज कर सकते हैं। इंक्लूड Django Template के अंदर यूज होने वाला टैग्स है। अब देखिए नीचे की साइड हमने फुटर को इंक्लूड कर दिया। तो अभी ये क्लियर हो गया कि अगर मेरे लिए पेज बनाना होगा तो मैं क्या करूंगा, अब तो अबाउट पेज को मैं क्या करूंगा, कॉपी करूंगा, और अगर कोई और भी पेज बनाना होगा हेडर फुटर तो अबाउट में है ही, और मैं दूसरा सेक्शन क्या कर दूंगा, बना दूंगा। तो ये हर पेज के लिए, ऐसा नहीं है कि केवल होम के लिए, अबाउट के लिए। अगर आप कोई और भी पेज बनाएंगे वहां भी हेडर फुटर को हटाएंगे और वहां भी इंक्लूड को यूज करेंगे। तो इंक्लूड यूज करने से ये बेनिफिट हुआ कि आपने जो सेम टाइप का सेक्शन था उसको अलग रख के इंक्लूड कर लिया और ये चीजें आपके सामने क्लियर हो गई होंगी। आगे के पार्ट्स में मैं देखिए आपको और छोटा कर दूंगा कोड को। छोटा करने का मतलब क्या है मैं आपको बताऊंगा कि मैं एक base dot H T M L file बनाऊंगा। अभी मैं बस प्रोसेस समझा रहा हूं। Base dot H T M L file में क्या करने वाला हूं, हेडर फुटर को base dot H T M L में रखूंगा और बीच का जो कंटेंट है, जैसे हर पेज में बीच का जो कंटेंट है, बीच का कंटेंट base dot H T M L के अंदर जाएगा। उसके लिए आपको एक्सटेंड्स करके एक टैग यूज करना पड़ेगा, एक्सटेंड्स करके कीवर्ड का यूज करना पड़ेगा। उससे आप हेडर फुटर को एक जगह रख के बीच के डेटा को हर बार चेंज कर पाएंगे। ये प्रोसेस मैं आगे के पार्ट्स में क्या कर दूंगा, क्लियर कर दूंगा, जिससे और भी कोड आपका क्या हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा और आप इसको आसानी से क्या कर पाएंगे, इंप्लीमेंट कर पाएंगे। तो अभी के पार्ट में क्लियर हो गया होगा कि मैं हेडर और फुटर को कैसे इंक्लूड कराऊंगा किसी भी पेज में, किसी भी सेक्शन के अंदर। Thank you so much guys.